Hello friends, welcome to Creative Craft Mind. आज हम बनाने वाले हैं fitted bedsheet without elastic, एक नई ट्रिक के साथ और बहुत ही Easy Method के साथ। यहाँ पे हमने बेडशीट को चारों साइड में इक्वल तरीके से बिछा लिया है और हम इसका हम मेजरमेंट ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो बाहर की साइड जितना भी फैब्रिक बाहर है हमारा बेडशीट का, तो हमारा जितना भी है उसको हम मेजरमेंट कर लेंगे इस तरीके से चारों कॉर्नर्स पे। तो यहाँ पे हमारा एट इंच आ रहा है, तो चारों दोनों साइड से बाहर की तरफ भी, इस साइड भी और उस साइड भी, तो एट एट इंच हमारा चारों साइड में फैब्रिक एक्स्ट्रा है बेडशीट में। तो उसको हम ये देखिए हमारा यहाँ पे एट इंच चारों साइड में हमारा फैब्रिक जो है बेडशीट का एट इंच एक्स्ट्रा है, तो वहाँ पे हम एट इंच पे ही मार्किंग करेंगे। अब तो सबसे पहले हम बेडशीट को फोर फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से बेडशीट को फोर फोल्ड कर लिया है और अब हम इस पर मार्किंग कर लेंगे एट इंच पे दोनों साइड से, इधर से और उस तरफ से भी दोनों, और यहाँ पे हम मार्किंग खुली साइड पे करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरी बेडशीट जो एक्स्ट्रा है वो एट इंच थी, तो यहाँ पे मैंने एट इंच पे मार्किंग करी है। अगर आपकी बेडशीट एट इंच से ज़्यादा एक्स्ट्रा है, नाइन या टेन इंच है, तो आप उसी तरीके से उस पर मार्किंग करें। चारों कॉर्नर से मार्किंग कर ली इस तरह से और आधा इंच नीचे की तरफ और मार्किंग करिए। तो साढ़े सात इंच वाली मार्किंग पे हम कटिंग करेंगे यहाँ पे इस तरह से, और जो हमने एट इंच की मार्किंग करी थी उसके ऊपर हम स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसके चारों कॉर्नर्स कट कर लिए हैं और इस तरह से हम कॉर्नर्स को कॉर्नर इस तरह से उठाते हुए कॉर्नर्स को मिलाते हुए पिनअप कर लेंगे चारों कॉर्नर्स को, और उसके बाद हम इस पर स्टिचिंग करेंगे। फ्रेंड्स अगर आप पहली बार fittedbedsheet बना रहे हैं तो आप इसे किसी भी ओल्ड बेडशीट पे ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का। आप बहुत ही ईजिली तरीके से इसको बिल्कुल परफेक्टली बना पाएंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसके चारों कॉर्नर्स पे स्टिचिंग कर ली है और मैं इसमें जिगजैग सिलाई लगा लूँगी किनारे पे, ताकि इसके रफ एजेस भी ना बाहर ना रहें। ये देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल सिक्योर हो जाएगा और बिल्कुल अच्छे से रेडी हो जाएगा। हमारा चारों कॉर्नर्स रेडी हो गए हैं इस तरह से हमने इस पर स्टिचिंग कर ली है। तो यहाँ पे हमारे कॉर्नर्स अच्छे से रेडी हो गए हैं। तो अब इस पर हम मार्किंग कर लेते हैं इसको फिटेड बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको रखा है। जो हमारी इसकी सिलाई है ये वाली कॉर्नर्स की, इसकी दोनों साइड पे हम फोर फोर इंच पे मार्किंग करेंगे इस तरह से। तो दोनों साइड पे हम मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद हम इस पर प्लेटें बनाएंगे। जितने से हमने मार्किंग जहाँ से करी है वहाँ से लेके दो दो प्लेटें बनाएंगे अंदर की तरफ को इस तरह से, और उसको पिनअप कर लेंगे।
इसी तरह से हम दूसरी साइड भी बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई की दूसरी साइड भी इसी तरह से बना लेंगे प्लेटें और उसको पिनअप करके इस पर डबल स्टिचिंग करेंगे हम, ताकि ये अच्छे से मजबूत रहे बेड पे चढ़ाते वक्त। क्योंकि एक सिलाई में ये अगर टाइटली हुआ, टाइट हुआ तो फट सकता है, सिलाई इसकी निकल सकती है, इसलिए इसके हम, इस पर हम डबल सिलाई लगाएंगे, जिससे ये हमारा अच्छे से मजबूती से रेडी हो जाएगा। चारों कॉर्नर्स हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे प्लेटें बना के। हमने देखिए इस पर डबल सिलाई लगा के इसको रेडी कर लिया है। चारों कॉर्नर्स हमने इसी तरीके से प्लेटें बनाते हुए रेडी कर लिए हैं। ये देखिए इस तरह से चारों कॉर्नर्स पे हमने टू टू प्लेटें बनाई हैं दोनों साइड सिलाई के। तो यहाँ पे हमारा इस तरीके से बेडशीट रेडी हुआ है। तो अब इसको हम एक बार लगा के देखते हैं ये कितना फिट है, कितना ढीला है। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से लगा के देख लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको लगा लिया है, बेडशीट को अच्छे से प्रॉपर से बिछा लिया है। तो ये अभी भी थोड़ा सा ढीला आ रहा है चारों कॉर्नर्स पे। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक एक प्लेट और बढ़ा देंगे एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे हमने टू टू प्लेट डाली थी, अभी हम इसको एक एक बढ़ा के थ्री थ्री कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने देखिए थ्री थ्री प्लेटें बना ली, एक एक प्लेट एक्स्ट्रा और लगा दी है दोनों साइड पे। इसी तरह से हमने चारों कॉर्नर्स पे कर लिया है और इसको हम फिर से लगा के बेड पे देखेंगे कि ये हमारा फिट हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे हमने देखिए इसको लगा के देखा, अभी ये बिल्कुल पूरी तरीके से फिट हो चुका है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से बिल्कुल बहुत ही टाइटली हो गया है। लेकिन अभी क्या हुआ, टाइटली फिट हो चुका है। तो अब हम इसको जब बेड पे बिछाते हैं तो थ्री कॉर्नर्स पे तो बहुत आसानी से बिछ जाएगा ये, लेकिन जो हमारा चौथा कॉर्नर होता है वहाँ पे ये बहुत ही टाइट लगेगा इस तरीके से। तो हम इसको गद्दे को अंदर की तरफ इस तरह से उठाते हुए इस पर चढ़ाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से कवर हो जाएगा इस तरह से। और इसको हम फिर अच्छे से चारों कॉर्नर्स पे दबा देंगे इस तरह से अंदर की साइड, और बिल्कुल fittedbedsheet हमारी अच्छे से रेडी हो चुकी है। अब ये बिल्कुल भी इधर उधर नहीं खिसकेगी क्योंकि ये बहुत ही टाइटली बनी है। तो अभी देखिए इस तरीके से कितनी फिट और बिना Elastic के कितनी अच्छे से परफेक्टली हमारी बेडशीट रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, पहले हम इसमें दो दो प्लेटें ही डालकर चेक करेंगे। अगर हमें ये ढीली लगती है तभी हम इसमें एक्स्ट्रा प्लेटें डालेंगे। जितनी की हमें रिक्वायरमेंट होगी उतनी प्लेटें हम इसमें डालकर इसको बिल्कुल फिट कर लेंगे। इसको एक बार बेड पे ज़रूर लगा के देखिए। प्लेटें डालने के बाद, दो दो प्लेटें डालने के बाद जब आपको ढीली लगे तो उसी हिसाब से आप इसमें प्लेटें बढ़ाएँ। इसमें पाँच से दस मिनट लगते हैं बनाने में, बहुत ही ईजी तरीके से बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको भी मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, bye bye.